हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज के लाइव सेशन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले एक बहुत इम्पॉर्टेंट बात कि दोबारा से केसेस बढ़ने शुरू हो गए हैं कोविड के, तो हम सबको वापस से अपने शेल में आ जाना है। हमें वेट नहीं करना है कि गवर्नमेंट की तरफ से या किसी और तरफ से हमारे ऊपर प्रेशर होगा तब हम इसको फॉलो करेंगे। हम जितनी भी गाइडलाइन गाइडलाइंस पिछले साल फॉलो कर रहे थे, सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क पहनना, हाथों को बार बार साफ करना, बहुत ज़्यादा बाहर नहीं निकलना जब तक कि हमारे लिए मजबूरी ना हो। तो प्लीज़ ये सारी चीज़ें अगर हम फॉलो करेंगे, हम खुद भी सेफ हैं और हमारी फैमिली, हमारे आसपास के लोग भी इससे सेफ होंगे। तो हर किसी को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लेनी होगी। अगर हमें इस दोबारा आई हुई सारी प्रॉब्लम्स, सारे जो चैलेंजेस हमारे सामने आ गए हैं, इनको बहुत अच्छे से हैंडल करना है और इसको दूर भगा देना है, राइट? तो आप सबको ये प्रॉमिस करना है, मेरा भी आप लोगों के साथ प्रॉमिस है कि मैं भी इन सब चीज़ों को अच्छे से फॉलो करूँगी, राइट? आज जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं, सबसे पहली चीज़ ट्यूसडे का लाइव है, तो ट्यूसडे का और जो थर्सडे का लाइव होता है, इसमें हमारा लाइव चैट नहीं, सॉरी क्यू एन ए सेशन नहीं होता कि मैं आपकी क्वेरीज को आंसर करूंगी। कोई भी एक टॉपिक लेकर मैं आपसे बात कर लेती हूँ, चाहे वो कोई मसाज है, चाहे वो मेडिटेशन, हम एक मेडिटेशन कर चुके हैं, चाहे आपकी ही क्वेरीज जो पूरे वीक आती रहती हैं या सैटरडे को अनआंसर्ड रह जाती हैं, मैं उन क्वेरीज को आज आंसर करती हूँ। आज मैं आपके लिए अगेन एक मिनट मसाज लेकर आई हूँ, जिसको करने में सिर्फ हमें एक मिनट लगेगी। एंड हमें करीबन, अगर मैं रफली उन्हें टोटल करूं तो करीबन डेढ़ सौ से भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स को हम अपनी हैंडल कर पाएंगे। हम इस मसाज को एक प्रिवेंटिव मेजर की तरह, मतलब एक बचाव के लिए यूज़ कर सकते हैं, राइट? <clears throat> तो कहाँ पर है ये मसाज और क्यों इतनी इन्फ्लुएंशियल है, इसको थोड़ा सा नटशेल में समझ लेते हैं कि हमारी बॉडी में बारह मरीडियंस होती हैं, एनर्जी चैनल्स होते हैं, एनर्जी के पाथ होते हैं, जिनके थ्रू हमारी बॉडी में एनर्जी फ्लो करती है। अकॉर्डिंग टू acupressure, acupressure के हिसाब से ऐसा माना जाता है कि ये जो पाथ हैं, एनर्जी चैनल्स हैं, मरीडियंस हैं, इनके थ्रू <coughs> सॉरी हमारी बॉडी में एनर्जी फ्लो करती है। एंड जब इनके पाथ में कहीं भी कोई डिस्टर्बेंस, कोई ब्लॉकेज या इम्बैलेंस आ जाता है तो हमें फिजिकल लेवल पर, किसी भी लेवल पर प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाती हैं, राइट?
तो कभी मैं बना पाई, ऑल्दो अभी बहुत सारे आपके साथ प्रोमिसेस हैं, मैं उन्हें ही नहीं पूरा कर पा रही हूँ। कभी अगर मैं बना पाई और आपको मैंने वो सारे चैनल्स बताए कि वो कहाँ से मरीडियन शुरू हो रही है, कहाँ एंड हो रही है और क्या उसका पाथ है, तो आप इसको बेटर समझ पाएंगे। बहुत सारे therapist जुड़े हुए हैं हमारे साथ, शायद वो इस बात को समझ रहे होंगे। ये जो हमारे एनर्जी चैनल्स हैं, मरीडियंस हैं, इन पर जो पॉइंट्स होते हैं, कुछ पॉइंट्स इतने इंपॉर्टेंट हैं, इतने इन्फ्लुएंशियल हैं कि उन पर अगर हम सिर्फ प्रेशर देकर मसाज ही करेंगे तो हमें बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स मिलेंगे। इसको ध्यान में रखते हुए मैं अक्सर कर आपसे ऐसे ही वीआईपी पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को सिलेक्ट करके आपको वीडियोस मैं डालती रहती हूँ चैनल पे। जो लोग नए जुड़े हैं, जिन्होंने वो वीडियोस नहीं देखी, तो आप हमारे चैनल पे जाके उन्हें देख सकते हैं प्लेलिस्ट में, क्योंकि Facebook और यूट्यूब दोनों पर है हमारा आज का लाइव। तो जो यूट्यूब पर जुड़े हुए हैं वो हमारे चैनल पे जाके देखें प्लेलिस्ट में, एंड जो हमारे साथ Facebook पर जुड़े हैं वो हमारा जो divine care पेज है वहाँ पर सर्च कर सकते हैं। और अगर आपको किसी भी तरह के कोई इश्यूज आ रहे हैं तो जो हमारी divine care की ऐप है आप उसको इंस्टॉल कर लीजिए Play Store पे जाके, बिल्कुल फ्री है, आपको कुछ पैसे नहीं उसमें खर्च करने हैं एंड आपको सारी प्रो-, अ, सारी जो वीडियोस हैं वो एक ही जगह मिल जाएंगी, राइट। अब हम जल्दी से उस पॉइंट के बारे में बात करें, कहाँ पर इसकी लोकेशन है एंड हमें कैसे उस पर मसाज करनी है और हमें कितने सारे फायदे होंगे, उन फायदों के बारे में बात करनी है। तो पॉइंट का नाम है पी सिक्स, लोकेशन है इसकी हमारी रिस्ट में। मैं आपको बताती हूँ रिस्ट में कहाँ है। ये देखिए, जो ये हमारी रिस्ट है इसका हम बिल्कुल सेंटर ले लेंगे। I think मेरी लोकेशन ठीक आ रही है। बिल्कुल सेंटर ले लेंगे हम इसका और सेंटर से पीछे की तरफ चढ़े चलेंगे अपनी एल्बो की तरफ। नापेंगे कैसे इस डिस्टेंस को, जिस पर्सन को आप, अ, प्रेशर दे रहे हैं या जिसकी आप मसाज कर रहे हैं उसी का थंब विड्थ, अंगूठे की चौड़ाई होनी चाहिए। क्लियर? अब ऐसा नहीं कि आप किसी बच्चे को कर रहे हैं और आप अपना थंब विड्थ ले रहे हैं, उसी का थंब विड्थ लीजिए। <clears throat> तो एक बिल्कुल जो ये क्रीज आ रही है इसका सेंटर लेके एक थंब हमारा ये विड्थ हुई, उसके बाद दूसरी हमारी ये हुई, उसी से मिला के आपको दूसरा लेना है। तो जहाँ पर हमारी दूसरी थंब विड्थ एंड होगी वहाँ पर हमें ये पॉइंट मिलेगा, जहाँ मैंने ये डॉट लगाया हुआ है। पॉइंट का नाम है पी सिक्स, पेरिकार्डियम मरीडियन का सिक्स्थ पॉइंट। मसाज कैसे करनी है, इंडेक्स फिंगर से कर लीजिए या थंब से कर लीजिए। आप इस तरह से सर्कुलर मसाज कीजिए या आप इस तरह से इंडेक्स फिंगर से भी कर सकते हैं। सॉफ्ट मसाज कीजिए इसकी करीबन एक मिनट के लिए। आप चाहें तो दूसरा तरीका ये होता है कि प्रेशर थोड़ा सा सॉफ्ट और डीप प्रेशर दिया, उसको रिलैक्स कराया, फिर दोबारा से प्रेशर दिया, उसको रिलीज किया, रिलैक्स कराया। तीन से चार बार आप इसको कर लीजिए। और ये मसाज लेफ्ट हैंड में भी, लेफ्ट रिस्ट से पीछे जाके फोर आर्म में और राइट, लेफ्ट में और राइट दोनों में आप इसको कर सकते हैं। एक मिनट के लिए आप सुबह भी कर सकते हैं, दोपहर भी और शाम भी, मतलब आ, किसी भी समय, एनी टाइम एनीवेयर। बस दो बातों का ध्यान रखना है कि खाना खाने के इमीडिएट बाद हमें कोई भी प्रेशर या मसाज नहीं करनी चाहिए, ना treatment, क्योंकि उसके पीछे का लॉजिक ये है कि उस समय हमारी सारी एनर्जी डाइजेशन में लगी होती है, तो हम यहाँ भी एनर्जी को ही बैलेंस कर रहे हैं, तो हमें अपनी एनर्जी को इधर उधर कंफ्यूज नहीं करना चाहिए, वो एक तरफ रहनी चाहिए डाइजेशन में। तो करीबन तीस मिनट के बाद आप इस मसाज को कर सकते हैं। अदरवाइज ये मसाज जो है एनी टाइम एनीवेयर की जा सकती है और दो से तीन बार आप आराम से कर सकते हैं, राइट। और दूसरी चीज़ कि अभी मैंने पिछले दिनों एक कोई मसाज ही हम शायद शेयर कर रहे थे, तब बताया था कि हम जब भी कोई मसाज कर रहे हैं, कहीं कोई प्रेशर दे रहे हैं, तो ब्रीथ को होल्ड नहीं करना है। हम गहरे सांस लेते रहें और आराम से, मतलब एक नॉर्मल ब्रीदिंग हमारी चलते रहनी चाहिए, राइट। ये मसाज करने से हमें क्या-क्या फ़ायदे होंगे, <coughs> अब हम उनको वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहली चीज़ कि जो हमारा चेस्ट एरिया है, हमारा जो डायफ्राम है, हमारा हार्ट, हमारा ब्रेन, ये सारी ही चीज़ें हमारी, सारे ऑर्गन, ये सारे सिस्टम हमारे हेल्दी होंगे, हमारे हार्ट को मजबूती मिलेगी। बहुत सा आजकल ज़्यादा देखने को मिल रहा है कि हार्ट वीक हो गया है, तो हमारे हार्ट को स्ट्रॉन्ग करने के लिए हमें पी सिक्स पर मसाज करनी होगी। जब हमारा हार्ट स्ट्रॉन्ग होगा, मजबूत होगा, तो क्या होगा, दूसरा फंक्शन हार्ट का क्या फंक्शन है, वो सर्कुलेशन करता है ब्लड का, तो हमारी पूरी बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन बहुत अच्छा होगा, प्रॉपर होगा। और जब ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर होगा तो हमारा ब्लड प्रेशर नॉर्मल होगा। अब चाहे वो लो ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है या हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, क्लियर। तो हम इस पर मसाज करेंगे, हमारी ब्लड प्रेशर जो है नॉर्मल होगा, हाई और लो दोनों ब्लड प्रेशर हमारे अप टू मार्क रहेंगे, क्लियर। पहला बेनिफिट हो गया। दूसरा बेनिफिट कि जो हमारे चेस्ट एरिया से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, जैसे कि <coughs> ऑल्दो ये रेंडमली आई है खांसी की प्रॉब्लम, ये सिर्फ बोलने की वजह से मुझे खांसी आई थी, अदरवाइज जिन लोगों को खांसी की प्रॉब्लम रहती है उनको ये मसाज बेनिफिशियल रहेगी। जिन लोगों को चेस्ट पेन रहता है, जिन लोगों को चेस्ट में एक ऐंठन, एक प्रेशर सा क्रिएट होता है, नॉट पेन, एक प्रेशर सा क्रिएट होता है, पैल्पिटेशन रहती है, धड़कन उनकी बढ़ जाती है, उन सब चीज़ों में उनको रिलैक्सेशन मिलेगा। और अगर नहीं भी है तो ये सारी चीज़ें हमारी रेगुलेटेड रहेंगी। अब एक और नेक्स्ट जो इसका बेनिफिट है, ये सारे ही बेनिफिट्स हैं, मैं आपके साथ वन बाय वन डिस्कस करते चल रही हूँ, राइट। आप चाहें तो कहीं नोट डाउन कर लीजिए, अदरवाइज ये वीडियो हमारी आ चुकी है, आप वहाँ जाकर भी इसको देख सकते हैं। क्लियर। अब जो नेक्स्ट चीज़ है, ये कॉन्ट्रावेक्शन को दूर करता है। मतलब कॉन्ट्रावेक्शन क्या होता है कि जो एक दिशा है किसी चीज़ की, अगर उसके अगेंस्ट कोई चीज़ चल रही है, उल्टी दिशा में चल रही है, दैट इज कॉल्ड कॉन्ट्रावेक्शन। हम कौन से कॉन्ट्रावेक्शन की बात कर रहे हैं यहाँ पर कि हम, बहुत सारे लोगों के साथ प्रॉब्लम होती है कि खाना खाया और वो जो उनका खाना है वो उनको लगता है कि यहाँ फूड पाइप में ही अटक गया, वो प्रॉपर स्टमक तक जा ही नहीं रहा है। और अगर चला भी गया है तो उनको लगता है कि खाना मुंह में आ रहा है वापस। जो हमारा स्टमक और फूड पाइप के बीच जो एक हमारा वॉल्व होता है वो प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं कर रहा होता, उसकी वजह से ये कॉन्ट्रावेक्शन की प्रॉब्लम। अदरवाइज गॉड ने, भगवान ने ऐसे सिस्टम्स हमारी बॉडी में फिट किए हैं कि वो जो वॉल्व्स हैं वो एक ही डायरेक्शन में खुलते हैं, बस वहाँ से चीज़ जा सकती है, वापस नहीं आ सकती है। मतलब वो बोथ साइड नहीं है कि इधर भी खुल जाएगा और इधर भी खुल जाएगा। तो ये जो <coughs> कॉन्ट्रावेक्शन की प्रॉब्लम है कि हमारा खाना मुंह में आने लगता है, उस प्रॉब्लम से छुटकारा मिलेगा। बहुत सारे लोगों को हिचकी आती है, हिचकी जो है, हिकअप्स जो है, वो भी एक तरीके का कॉन्ट्रावेक्शन है। हिकअप्स की प्रॉब्लम में रिलीफ मिलता है। तो जब हम इस पॉइंट पर मसाज करेंगे तो जो हमारा खाना है वो बिना किसी प्रॉब्लम के प्रॉपर अपनी जगह पर जाएगा एंड जो डाइजेशन है वो प्रॉपर होगा, राइट। एक और प्रॉब्लम कुछ लोगों को होती है ट्रैवल सिकनेस की प्रॉब्लम, मोशन सिकनेस कह लो उसे, ट्रैवल सिकनेस कह लो। उन लोगों के लिए ट्रैवलिंग करना बहुत बड़ा एक नाइटमेयर होता है। कभी भी ट्रैवलिंग की बात ही होती है और अभी उनको नोजिया फीलिंग स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि वो साइकोलॉजिकली उनकी ट्रैवलिंग स्टार्ट हो जाती है। तो जब बहुत सारे लोगों को जो ये प्रॉब्लम है कि नोजिया हो रहा है, जर्नी स्टार्ट होते ही उन्हें वर्टिगो की प्रॉब्लम हो जाती है, बहुत सारे लोगों को बेल्चिंग हो जाती है, डकारें आनी शुरू हो जाती हैं, बहुत सारे लोगों को वॉमिट ही होनी शुरू हो जाती हैं रेगुलर। तो ये सारी हेडेक्स हो जाते हैं, सर दर्द होना शुरू हो जाता है, ये सारी प्रॉब्लम्स भी हम इस पॉइंट पर इस तरह से मसाज करें। अब देखिए, ये जो मसाज बचा बताने का मेरा लॉजिक है या इसके पीछे का जो मोटो है वो ये है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं, अब आपके पास kit भी नहीं है, आपके पास कोई कोई भी ऐसा टूल नहीं है जिससे आप प्रेशर कर सकें, कोई भी एक मसाज कर सकें, तो आपको कोई ज़रूरत नहीं, अपने हाथ से ही दूसरे हाथ पर आप इस तरह से मसाज कर सकते हैं। और आप इस बात का तो बिल्कुल फेथ रखिए कि इनसे आपको जो मैंने ट्रैवल सिकनेस की स्पेशली बात बताई है, आपको साथ साथ रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। पूरे फेथ के साथ आप इस आपको ये मसाज करनी होगी, राइट। अच्छा, तो हमने ट्रैवल सिकनेस की भी बात कर ली। ये जो पॉइंट है ये हमारे स्प्लीन को स्ट्रेंथन करता है। स्प्लीन क्या रोल है स्प्लीन का, बहुत सारे लोग समझ रहे होंगे, लेकिन मैं बहुत सिंपल तरीके से आपको बताती हूँ। स्प्लीन का फंक्शन है हमारे अपर एब्डोमेन में ही होता है ये एक ऑर्गन स्प्लीन, एक ग्लैंड की तरह। ये जो ऑर्गन है हमारा, ये आरबीसी रेड ब्लड सेल्स के फॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो आरबीसीज किस काम के लिए आती हैं कि हीमोग्लोबिन को, मतलब हमारी बॉडी में, हमारे ब्लड में हीमोग्लोबिन के लेवल को मेंटेन करती हैं। तो जिन लोगों को एनीमिया की प्रॉब्लम है, जिन लोगों का हीमोग्लोबिन हमेशा कम रहता है, वो भी पी सिक्स पॉइंट पर मसाज करेंगे तो उनका जो आरबीसीज हैं उनका प्रोडक्शन प्रॉपर होगा, एंड आरबीसीज का प्रोडक्शन प्रॉपर होने से उनका जो हीमोग्लोबिन है वो अप टू मार्क होगा, मतलब कि उनकी जो एनीमिया की प्रॉब्लम है, खून की कमी है, वो दूर हो जाएगी, राइट। अब और क्या हमें फ़ायदा हो सकता है? मैंने कहा था शुरू में हमारे माइंड को रिलैक्स करता है, मतलब कि जिन लोगों को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहता है, डिप्रेशन रहता है, हर समय उनको हेडेक्स बने रहते हैं, या बहुत सारे लोगों की मेमोरी पुअर हो जाती है कि उन्होंने कोई चीज़ रखी उन्हें याद ही नहीं रही, डेट्स याद नहीं रहती हैं, उन सब लोगों के लिए इस पॉइंट पर मसाज बहुत हेल्पफुल रहेगी। डिजीनेस की प्रॉब्लम, सर घूमा घूमा चकराया हुआ रहता है, जिन लोगों को नींद नहीं आती है रात को, स्ट्रेस एक बहुत बड़ा कारण है कि नींद ना आना, एंग्जाइटी रहती है, तो ये सारी चीज़ें भी, मतलब कि इस पॉइंट पर मसाज करके हम अपने दिमाग को भी रिलैक्स, कूल करा सकते हैं। और अगर इससे रिलेटेड कोई इश्यूज हैं आपको, उन सब में भी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और हमें <coughs> क्या फ़ायदा होगा इससे?
फीमेल्स में जो उनके हॉर्मोन्स हैं वो एकदम रेगुलेट होंगे और उनके पीरियड से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, मतलब जितने भी तरह की प्रॉब्लम्स हैं, अगर किसी को बहुत ज़्यादा स्कैंटी फ्लो हो रहा है, बहुत कम फ्लो होता है, या किसी को बहुत एक्सेसिव फ्लो होता है, पीरियड्स इरेगुलर आ रहे हैं, क्रैम्प्स आ रहे हैं, एब्डोमिनल लोअर एब्डोमेन में क्रैम्प्स आते हैं, या बहुत सारे फीमेल्स को पीएमएस की प्रॉब्लम होती है। पीएमएस मतलब प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम, कि पीरियड से पहले उनको सर दर्द होता है, चक्कर आ रहे होते हैं, मूड बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा हो जाता है, बहुत ज़्यादा कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा फूड क्रेविंग्स होने लगती हैं कि बहुत ज़्यादा खाते हैं खाना। मतलब इसमें से कोई भी आपको पीएमएस की प्रॉब्लम भी आ रही है, वो भी हमारे हॉर्मोन्स से ही रिलेटेड है एक्चुअली। तो जब हम इस पॉइंट पर मसाज करेंगे तो हमारी जितनी भी ये प्रॉब्लम्स हैं जो पीएमएस से रिलेटेड हैं या हमारे पीरियड से रिलेटेड हैं, क्योंकि वो हार्मोन हमारे बैलेंस होंगे तो ये सारी ही चीज़ें हमारी रेगुलेट होनी शुरू होंगी। और अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो उस प्रॉब्लम से भी उसको रिलीफ मिलेगा, राइट। और हमने बात की थी कि वात पित्त कफ को बैलेंस करता है, तो वात पित्त कफ सभी लोग जानते हैं, बहुत बड़ा रोल है आयुर्वेदा में, इसको बहुत डिटेल डिस्कस किया है आयुर्वेद में। अब बहुत बड़ा एक हमारे, ऑल्दो मैं इस बात को बिल्कुल भी वेटेज नहीं देती थी, लेकिन जब मुझे बार-बार पढ़ने को मिलता है तो मैं थोड़ा सा अब कॉन्शियस हो गई हूँ कुछ बोलते हुए, कि जैसे हमारे चैनल पर बहुत सारे लोगों के कमेंट इस तरह के आने लगे हैं कि योग को योगा मत बोलिए, योगा बोलने से वो बदल जाता है उसका कि हमारा नहीं है, चक्रा मत बोलिए, आयुर्वेदा मत बोलिए। ऑल्दो मैं इन सब बातों में बिल्कुल बिलीव नहीं करती हूँ कि हम सभी लोग एक हैं। इस लैंग्वेज से, इस एक ए वर्ड को, अ वर्ड को बोलने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई क्वालिटी नहीं कम और ज़्यादा हो जाती है। मैं इन बातों को सिरे से नकारती हूँ, लेकिन जब मैं इसको बार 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 पढ़ती हूँ, मुझे इतने सारे कमेंट्स आते हैं, तो मैं थोड़ा सा अब गड़बड़ाने लगी हूँ जब मैं बोल रही होती हूँ उस वर्ड को। तो आयुर्वेद में वात पित्त कफ को बहुत ज़्यादा इलेबोरेट करके उसकी सारी वैल्यू को एक्सप्लेन किया गया है। यहाँ पर नट शेल में मैं आपको बताना चाहूँगी कि जब हमारा वात गड़बड़ा जाता है तो हमें 80 से भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाती हैं। माइनर से लेके एक, हालांकि उसे भी मैं माइनर नहीं कह सकती कि एक गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हमें हो रही है, क्योंकि गैस्ट्रिक प्रॉब्लम भी माइनर नहीं है, बहुत बड़ी-बड़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देती है।
और एक बहुत अपर लेवल की प्रॉब्लम जो कि हमारे ब्रेन से रिलेटेड है, जो इपिलेप्सी मिर्गी के दौरे हैं, ये भी हमें वात के गड़बड़ाने से ही आते हैं। तो 80 से करीबन 80 से भी ज़्यादा प्रॉब्लम हमारे वात के बिगड़ने से होती हैं और पित्त के बिगड़ने से करीबन 40 से भी ज़्यादा प्रॉब्लम हमारी बॉडी में देखने को मिलती हैं। जैसे कि एक बहुत बेसिक और बहुत कॉमन देखने को मिल रही है, छोटे छोटे बच्चों को मैं सुन रही हूँ कि एसिडिटी की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। हम बहुत क्रॉनिक और बहुत सीवियर प्रॉब्लम्स पर ना जाएं, अगर हम अपनी इन बेसिक चीज़ों को ही नॉर्मल करे ले रहे हैं बहुत सिंपल तरीके से, तो मुझे लगता है ये भी एक बहुत बड़ा अचीवमेंट हो जाता है। तो जो हमारी पित्त से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, 40 से भी ज़्यादा प्रॉब्लम हमारे पित्त के इम्बैलेंस से आती हैं, तो वो सारी प्रॉब्लम्स हमारी रेगुलेट होंगी। और हमारी कफ से रिलेटेड प्रॉब्लम करीबन 20 से भी, ये सारी बातें आयुर्वेद में ही कही गई हैं जो मैं आपको बता रही हूँ, करीबन 20 से भी ज़्यादा प्रॉब्लम हमारी हमारे कफ के इम्बैलेंस होने से होती हैं। तो जब हम इस पॉइंट पर मसाज करेंगे तो हमारी ये सारी प्रॉब्लम्स करीबन 140 150 से ज़्यादा हमारी प्रॉब्लम्स हो जाएंगी रफली। तो हम इन सब प्रॉब्लम्स को ट्रीट कर पाएंगे, हैंडल कर पाएंगे और एक प्रिवेंटिव मेजर की तरह भी हम इस मसाज को यूज़ कर पाएंगे, राइट। और हमारे इस पॉइंट का क्या बेनिफिट है, क्या आ, हमें फ़ायदा मिलने वाला है इस मसाज का, कि <coughs> जिन लोगों की नेक इतनी ज़्यादा स्टिफ हो जाती है कि उनके लिए नेक को इधर उधर घुमाना भी मुश्किल हो जाता है, बिल्कुल जकड़ जाती है उनकी नेक, तो वहाँ पर आप इस पी सिक्स पॉइंट पर जब मसाज करेंगे तो आपकी नेक पेन, नेक की स्टिफनेस दूर होगी, शोल्डर्स की स्टिफनेस दूर होगी और फोर आर्म, हमारे हाथों में हमारी रिस्ट का पेन, बहुत सारे लोग कहते हैं कि रिस्ट में पेन रहता है, उन सबसे रिलीफ मिलेगा। कार्पल टनल सिंड्रोम जो हमारे रिस्ट का ही एक पेन है, कार्पल टनल पेन, उसमें भी हमें रिलीफ मिलेगा, राइट। ये सारे बेनिफिट्स हमें मिलेंगे जब हम अपनी पी सिक्स पॉइंट पर मसाज करेंगे दिन में दो से तीन बार। एंड जो अगला एक फ़ायदा है पी सिक्स पर मसाज करने का, बहुत एक एक्सक्लूसिव फ़ायदा कि हमारी जो इनर सेल्फ है उसको स्ट्रेंथ मिलती है। अब इस बात को हम थोड़ा सा समझेंगे क्या है हमारा इनर सेल्फ, कि हम अपने अंदर से इतने मजबूत नहीं होते या हम अपने को इतने अपने अंदर से ही, देखिए कितना एक अजीब सा इत्तेफाक है कि हम अपने को ही नहीं जानते हमारे अंदर जो हिडन पोटेंशियल्स हैं, हमारे अंदर जो क्वालिटीज़ हैं, कई बार हम इतने ज़्यादा आउटर वर्ल्ड में अपने आप को इंगेज्ड रखते हैं, इन सब चीज़ों में उलझे रहते हैं, या अब इसको जो मैंने एक क्वालिटी आपको बताई कि हमारा दिमाग हर समय, हमारा ब्रेन स्ट्रेस्ड रहता है, एंग्जाइटी में, किसी और काम में इतना इंगेज रहता है, मेमोरी हमारी वीक हो जाती है कि हम इस तरफ तो ध्यान ही नहीं दे पाते कि हमारे अंदर क्या-क्या क्वालिटी है। मतलब हम अपने रोज के कामों में ही इतने उलझे रहते हैं और परेशान रहते हैं कि अपनी क्वालिटीज़ की तरफ हमारा खुद ही ध्यान नहीं जाता। तो एक बहुत बड़ा इसका फ़ायदा है कि जब हम पी सिक्स पर मसाज करेंगे तो जो हमारे हिडन पोटेंशियल्स हैं, हमारी क्वालिटीज़ हैं, वो बाहर हम उन्हें एक्सप्लोर कर पाएंगे। बाहर आएंगी मतलब तो कुछ एक अलग सा वर्ड लगा, हम उसे एक्सप्लोर कर पाएंगे। एक उसी का एक एग्जाम्पल आपको बताती हूँ, जैसे कि बहुत सारे लोग कहते हैं, बहुत बहुत सारे लोग कहते हैं कि हम मेडिटेशन करना चाहते हैं लेकिन हम कभी बैठ ही नहीं पाते। मेडिटेशन उनके लिए बहुत टेढ़ी खीर बन गया है, वो कभी अटेम्प्ट कर ही नहीं पाते। उनको ऐसा लगता है कि वो बैठेंगे तो वो ध्यान में बैठ ही नहीं पाएंगे, जबकि मेडिटेशन ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जिसमें आपको थॉटलेस होना है, आपको सिर्फ थॉट्स को आने देना है और जाने देना है। जिद नहीं करनी है कि तुम नहीं आओगे। जब जिद करोगे तो वो चीज़ आने के लिए वहीं अटक जाएगी और वो बार-बार हिट करेगी अंदर आने के लिए। तो आप उसको फ्री फ्लो कर दीजिए, आने दीजिए और जाने दीजिए, तो वो आपको परेशान नहीं करेगी। खैर ये एक अलग बात हो गई मेडिटेशन से रिलेटेड, जिसको कि स्पेशली मैं फॉलो करती हूँ। हम बात कर रहे थे कि हमारे इनर सेल्फ को हम एक्सप्लोर कर पाते हैं, उसको स्ट्रॉन्ग कर पाते हैं। तो जो चीज़ हमारे लिए अपनी पहुंच से परे लगती थी और हमारे अंदर हिडन वो क्वालिटी थी, जब हम इस पॉइंट पर मसाज करेंगे हर दिन दोनों हाथों में, तो हमारे अंदर एक ये क्वालिटी आएगी कि हम अपनी इनर जर्नी भी करेंगे। क्योंकि ये एडवांटेज, ये फ़ायदा मैं आपको पहले बता चुकी कि ये हमारे ब्रेन को, हमारे माइंड को रिलैक्स करेगा। हमारा स्ट्रेस, हमारी एंग्जाइटी, बहुत सारे लोगों को जो डिप्रेसिंग थॉट हमेशा बने रहते हैं वो दूर होंगे, उनकी मेमोरी स्ट्रांग होगी। तो डेफिनेटली एक जो ये वाला पार्ट था कि हमारी जो क्वालिटीज़ हैं वो हमारे अंदर ही दबी रह जाती हैं, धीरे-धीरे उन्हें हम खुद समझेंगे और उनको एक्सप्लोर कर पाएंगे, राइट। तो कितने सारे फ़ायदे हैं हमारे इस एक पॉइंट पर मसाज करके। I think मैंने सारे ही पॉइंट्स एक बार मैं गो थ्रू हो जाती हूँ क्योंकि मैंने पॉइंटर्स now note down किए हुए थे, कोई भी चीज़ छूट ना जाए, वो सारे ही हमने डिस्कस कर लिए हैं।
जितने भी पॉइंट्स मैंने लिखे हुए थे, ओके, हमारे सारे पॉइंट्स डिस्कस हो गए हैं। आई होप आपको ये मसाज बहुत एक काम की लगी होगी। एक बार फिर से पूरी लाइव को आप सुन सकते हैं। वो वीडियो जो हम डाल चुके हैं, एक बार मैं रिक्वेस्ट करूंगी जो हमारी टीम है divine care की कि वो अगर हो सकता है, पॉसिबल है, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दे ताकि आप उस वीडियो को भी जाके देख सकें, राइट। <clears throat> एक बार फिर से जो लोग बाद में हमारे साथ जुड़े हैं, हमें इस पॉइंट, कौन से पॉइंट पर मसाज करनी है, रिस्ट, दोनों हाथों की रिस्ट पे करनी है। अब मैं आपको इतना दूर ले जाके इसलिए दिखा रही हूँ कि मैं यहीं पर अपना हाथ घुमाऊंगी तो ये पोजीशन हाथ की घूम जाती है, इसलिए मुझे लगा कि अगर मैं इस तरह से दिखाऊंगी रिस्ट घूमेगी नहीं और आप ध्यान से देख पाएंगे। ये पॉइंट, जिस पॉइंट पर हमें मसाज करनी है और हमें इतने ढेर सारे फायदे मिलने वाले हैं, ये पॉइंट हमें मिलेगा। हमारी जो ये रिस्ट की क्रीज है इसका बिल्कुल सेंटर ले लीजिए। सेंटर से आपको दो थंब विड्थ रखनी है, एक थंब विड्थ, दूसरी थंब विड्थ, वहां पर हमें ये पॉइंट मिल जाएगा पी सिक्स, और इस पर आपको मसाज देनी है एनी टाइम एनीवेयर। बस खाना खाने के एकदम बाद नहीं देनी है, करीबन तीस मिनट के बाद दीजिए, क्लियर। और मसाज आप खाली इंडेक्स फिंगर से भी इस तरह से दे सकते हैं, सर्कुलर मसाज कर लीजिए, जेंटल होनी चाहिए, हमें किसी भी ऑर्गन को हर्ट नहीं करना है। या आप इस तरह से प्रेशर भी दे सकते हैं, प्रेशर देना है उसको रिलीज करना है, फिर प्रेशर देना है उसको रिलैक्स करना है। तीन से चार बार आप इसको कर लीजिए। तो कितने सारे बेनिफिट्स जो मैं आप, आपके साथ अभी डिस्कस कर चुकी हूँ वो आपको मिलेंगे। और आप प्रॉब्लम है तो भी यूज़ कीजिए, अगर प्रॉब्लम नहीं है तो भी आप इसको as a preventive measure use कर सकते हैं इन सारी प्रॉब्लम से अपने को बचाने के लिए। I think ये सारा डिस्कशन आपको अच्छा लगा होगा, लगा है तो सिर्फ सुनने से हमें कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है, आपको इन सबको यूज़ भी करना है, मसाज भी करनी है। जब भी आप खाली बैठे, आप किसी कोई बहुत ज़्यादा बड़ा मेजरमेंट नहीं है, आपको कुछ लाना है और करना है उसको मेजर, थोड़ा सा आगे पीछे भी हो गया तो जो ये हमारा पैड है ये भी एक अच्छे से एरिया कवर कर लेता है, तो थोड़ा सा ऊपर नीचे भी अगर आपका पॉइंट हो गया तो भी आप उसको कवर कर सकते हो, आगे पीछे थोड़ा सा शिफ्ट करके भी मसाज कर लीजिए, राइट। तो आप इसको यूज़ कीजिए, जो आपको बेनिफिट्स मिल रहे हैं, जो आपको कोई फ़ायदा लग रहा है तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा।
मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और लोगों के साथ भी शेयर कीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग इस सारे नॉलेज को नहीं जानते और बहुत सारी प्रॉब्लम्स को अननेसेसरी कैरी फॉरवर्ड करते जा रहे हैं, अननेसेसरी मेडिसिन्स खा रहे हैं। तो प्लीज़ उन सब तक ज़रूर पहुंचाइए, ताकि जो मेरे को पता था, जो मेरा ज्ञान था, मैंने आप तक पहुंचाया है, अब जो आपका ज्ञान हो गया, अब आप उसको भी आगे फैलाते जाइए इस मैनकाइंड के उसके फेवर में या अपनी ड्यूटी को पूरा करने के लिए, राइट। आपको और किसी भी मसाज के बारे में कुछ और जानना है या आपको अच्छे लगते हैं ये सारे डिस्कशंस, तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि मुझे तभी पता चलेगा आपने लाइक किया तो आपको अच्छी लगी है, राइट। आज के लाइव सेशन में इतना ही। एक बार फिर से अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए। बहुत सारी प्रॉब्लम्स लाइफ में फिर से आ गए हैं, चैलेंजेस, उसको सब मिलकर पार करेंगे तो फिर पार कर ले जाएंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ जुड़ने के लिए।